आज की इस वीडियो में दोस्तों हम सीखेंगे घर पर बनाना पील फर्टिलाइजर कैसे बनाएं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे R K gardening YouTube channel पर। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। बनाना पील फर्टिलाइजर बनाने के लिए हमें केले के छिलकों की आवश्यकता है। तो हमने यहाँ पर केले के छिलके लिए हैं जो कि हम बेकार समझकर यूं ही फेंक देते हैं। ये बहुत काम की चीज़ है। तो दोस्तों जो बनाना पील फर्टिलाइज़र हम तैयार कर रहे हैं तो वो केले के छिलकों में से कर रहे हैं। तो हमें करना ये है कि केले के छिलके लेने हैं कुछ, जैसे कि आप देख सकते हैं, और इसके हमें छोटे-छोटे भाग कर लेने हैं। आप जितना फर्टिलाइज़र बनाना चाहें उतने छिलके आप ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़े अब कर दिए हैं। अब कर देने के बाद में दोस्तों अब हमें करना ये है कि इसमें हम पानी डालेंगे। ये तीन से चार छिलके थे और हमने अच्छी तरीके से काट दिए हैं, यानी कि छोटे-छोटे भाग कर दिए हैं इसके। अब इसमें हम डाल देंगे पानी, जिससे कि ये फर्टिलाइज़र अब बनकर तैयार हो जाए। बनाना पील फर्टिलाइज़र पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो देखिए दोस्तों, मैंने अब इसमें पानी डाल कर के तैयार कर दिया है। अब इसे मैं कवर कर दूंगा। ये मेरे पास गमला है और इसमें देखिए ऊपर ड्रेनेज होल बने हुए हैं। तो आप देख सकते हैं जो ड्रेनेज होल है इसमें चार बने हुए हैं। अब मैंने इसे अच्छी तरीके से ढक दिया है और अपडेट के साथ फिर मिलते हैं। तीन दिन हो चुके हैं और तीन दिन बाद हमारा ये बनाना पील फर्टिलाइज़र देखिए अब ये बन कर के तैयार हो चुका है। दोस्तों इसमें फास्फोरस पोटेशियम की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है, जो कि पौधों के लिए ज़रूरी होती है। तो चलिए इसे एक बार हम इसे छान लेंगे, क्योंकि दोस्तों जो भी इसमें पोषक तत्व थे वो सभी पानी के अंदर आ चुके हैं और इसे हम अपने पौधे में अब आसानी से यूज कर लेंगे। यूज करने से पहले से हम एक बार छान लेंगे। बनाना पील फर्टिलाइज़र को आप घर पर बहुत ही आसान तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो बनाना पील फर्टिलाइज़र है हमने पूरी तरह से छान के अब तैयार कर दिया है। अब छानने के बाद में इसमें थोड़ा सा हम पानी और बढ़ाएंगे, क्योंकि सीधा इस बनाना पील फर्टिलाइज़र को हम अपने पौधे में नहीं दे सकते, तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और बढ़ा लेंगे। तो देखिए दोस्तों हमें पानी कितना लेना है, जैसे कि आप देख सकते हैं जो बनाना पील फर्टिलाइज़र है हम थोड़ा सा पानी और बढ़ा देंगे बनाना पील।
तो हमने।
हमने देखिए इसमें पानी और मिला दिया है। अब उसके बाद में हम इसे यूज कर लेंगे। दोस्तों आप इस फर्टिलाइज़र को किसी भी फूलों वाले पौधे में दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो कि पोर्टुला का नाइन ओ क्लॉक जो है कि मैं उसमें इसे यूज कर रहा हूँ। दोस्तों इस फर्टिलाइज़र से पौधे पर सबसे ज़्यादा फूल आने लगते हैं। तो दोस्तों अब आप जान चुके होंगे कि फर्टिलाइज़र कैसे बनाया जाता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। चैनल पर दोस्तों पहली बार आए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। Thank you.